तारों की बात ना कर, मुझे सूरज का इंतज़ार है। अभी थोड़ी है रोशनी, मुझे उजालों का इंतज़ार है। नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं DD Himachal, हिमाचल के रंग दूरदर्शन के संग, और मैं हूं आपके साथ मेघा शर्मा। कार्यक्रम Namastey Himachal के इस अंक में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। दर्शकों, लोकगीत और लोकगाथाएं किसी भी समाज का प्रतिबिंब होते हैं। ये ना केवल मनोरंजन का साधन मात्र होते हैं, बल्कि वहाँ रहने वाले लोगों की आत्मा को भी प्रतिबिंबित करते हैं। हमारी ये लोक गाथाएं, लोक कलाएं इस आधुनिक समय में भी समाज में कहीं ना कहीं गहरे रूप से जुड़ी हुई है, लेकिन इसका संरक्षण बेहद ज़रूरी हो जाता है ताकि हमारी ये धरोहर पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होती रहे और आने वाली पीढ़ियां भी इसका आनंद ले सके और इससे जुड़ाव महसूस कर सके। हमारा आज का विषय भी यही है, लोकगीत और लोक गाथाएं। इस विषय के बारे में भी हम बहुत सारी बातचीत करेंगे और साथ ही जानेंगे हमारी आज की गेस्ट के जीवन के बारे में और उनके नज़रिए से जानेंगे कि लोक कला, लोक गाथाएं क्या होती है और किस तरह से उसमें बदलाव आया है। तो बिना किसी देरी के कार्यक्रम शुरू करते हैं और हमारी आज की गेस्ट है बिमला चौहान जी। मैम, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका।
नमस्कार मैम।
जी,
मैं धन्यवाद करना चाहती हूँ दूरदर्शन परिवार का, जिन्होंने मुझे यहाँ आने का मौका दिया।
बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी मैम।
तो इस कार्यक्रम को लोग बेहद पसंद करते हैं, तो क्यों ना इस कार्यक्रम की शोभा को और बढ़ाते हुए आज कार्यक्रम का आगाज आपकी आवाज़ से ही कर लिया जाए और भगवान की स्तुति से कर लिया जाए।
जी मैम। ठीक है मैम। हम्म, उच्चियां धारा मंदिर शिकारी माँ, दर्शन पाने तेरे हो। उच्चियां धारा मंदिर शिकारी माँ, दर्शन पाने तेरे हो। मंदिर तेरे माँ झंडे झूल दे, मंदिर तेरे माँ झंडे झूल दे, झाज आए दिल्ली आदे रस्ता भूल दे, झाज आए दिल्ली आदे रस्ता भूल दे, दुनिया रा करी जांदी नेरा शिकारी माँ, दर्शन पाने तेरे हो। उच्चियां धारा मंदिर शिकारी माँ, दर्शन पाने तेरे हो।
सौ साठ पैड़ी मैया चढ़िया न जांदी, सौ साठ पैड़ी मैया चढ़िया न जांदी, दूरा ते जय जयकारा शिकारी माँ, दर्शन पाने तेरे हो। उच्चियाँ धारा मंदिर शिकारी माँ, दर्शन पाने तेरे हो।
अरे वाह, बेहद खूबसूरत। मतलब कार्यक्रम की शोभा आपने बढ़ा दी।
Thank you ma'am.
आप लोक गायिका हैं और ज़िला मंडी से संबंध रखती है और आपने शिकारी माता का गाना सुबह सुबह हमें सुनाया।
जी हाँ।
आपकी मतलब डिस्ट्रिक्ट मंडी की अगर बात की जाए तो शिकारी देवी का नाम सबसे ऊंचा है और लिया जाता है उनका नाम।
हाँ जी, शिकारी देवी गए मैम और कमरू नाग जी हैं हमारे माऊ नाग जी।
हाँ जी, कमरू नाग जी तो सबसे बड़े देवता है अगर डिस्ट्रिक्ट मंडी की बात की जाए।
हाँ जी। जी।
तो सबसे पहले आप ही की कहानी से शुरू करते हैं, आप ही के जीवन से शुरू करते हैं और फिर हम लोक कलाओं, लोक गाथाओं की बात करेंगे, खासकर से कि डिस्ट्रिक्ट मंडी में क्या-क्या लोक कलाएं हैं, किस तरह की लोक विधाएं हैं, हम उनकी बात करेंगे।
जी मैम। जी।
लेकिन शुरू करते हैं आप ही से ही।
हाँ बोलिए मैम कुछ।
तो किस तरह से शुरुआत हुई, प्रारंभिक जीवन के बारे में अगर जानना चाहें आपके, तो क्या कुछ याद करती हैं और संगीत की तरफ रुझान किस तरह से हुआ आपका?
आ, जिस तरह से मुझे मैम याद है, मैं बचपन से तो मैं पाँचवीं क्लास में पढ़ती थी।
हम्म।
मुझे बहुत शौक़ था ये कलाकारी का, जैसे बहुत ज़्यादा शौक़ था ना।
जी।
और हमारे ना ये होते थे जैसे शादी ब्याह होना, जैसे बांठड़े होते बोलते हैं ना हमारे अपनी भाषा में, बांठड़े होते हैं, उसमें फिर हम जाते थे और फिर उसमें गाना गा देते थे।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
और फिर लोग बहुत सराहना करते थे हमारी कि भाई इतना सा बच्चा और इतने अच्छे गाने गा लेते हैं, पहले से ही छोटे से ही।
जी। हम्म हम्म। हम्म।
और फिर इसमें धीरे धीरे मेरा लगाव बढ़ता गया बढ़ता गया।
जी।
फिर हाँ, मैं एक बार की बात है कि शादी थी एक शादी में ना, फिर वहाँ पे मेरे एक चाचा जी हैं, तो फिर उन्होंने मुझे बोला कि आप गाइए।
हम्म
फिर मैंने गाया। मैं बचपन में क्या पता था कि ताल क्या होता है या फिर क्या बोलते स्वर लय स्वर कैसा होता है।
हम्म।
स्वर की तो मैं पक्की थी, लेकिन ताल से मैं थोड़ी ऐसी कच्ची थी ना ताल की।
हम्म हम्म।
फिर उसके बाद उन्होंने जब मैंने गाना गाया तो थोड़ा सा मैं बे बेताल हो गई थी ना, तो उन्होंने मेरे को ना सिर्फ एक लाठी से मारा था जैसे ना, और बस आज तक वही ताल भी पक्का।
जी। अच्छा। हाँ। <laughs>
और उन्होंने ये एक बात मुझे कही थी बेचारे ने, आ, वो तो बेचारे स्वर्ग में है, उनकी आत्मा को तो भगवान शांति दे।
अरे वाह!
उनका नाम श्री कांशी राम जी, स्वर्गीय श्री कांशी राम जी है, और स्वर्गीय श्री डागू राम जी के बेटे थे वो।
अच्छा।
वो बेचारे स्वर्ग में, उनकी आत्मा को भगवान शांति दे। पर आज तक मैं उनकी जो उन्होंने बताया मुझे, आज तक मैं उनकी लाइन पे चली हूँ, ना कभी ताल से बाहर गई ना कभी स्वर से बाहर गई। और एक बात उन्होंने मुझे और भी कही थी कि बेटा आ, स्वर के जो कच्चे होते हैं वो चल पड़ते हैं, अगर कोई ताल से बाहर जाए वो बेताला कभी नहीं खपता है।
हाँ जी। बहुत खूब।
तो ये बात मुझे आज तक उनकी बहुत अच्छी लगी है।
बहुत खूब। और वो जो बाल मन था और उसने वो बात आज भी याद रखी है।
हाँ, वो तो हाँ जी।
और जब अच्छे लोगों का सानिध्य मिलता है और आपको कोई इस तरह की शिक्षा दे जाता है, तो ताउम्र याद रहती है वो।
जी हाँ। जी हाँ। बहुत मैं मैं तो उनको बहुत-बहुत धन्यवाद करती हूँ उनका, जिन्होंने मुझे इतना कुछ सिखाया, इतना कुछ मेरे जो यहाँ यहाँ तक का सफ़र रहा वो उनकी वजह से रहा मैम।
हाँ। जी। बहुत खूब। इसके अलावा अगर बात की जाए आपने फिर आगे चलकर तालीम हासिल की, शिक्षा हासिल की संगीत में?
और फिर
क्योंकि रुझान तो बचपन से ही था आपको।
अ जी मैम अ, शिक्षा तो मैंने ऐसे ही ली जैसे हमारे हेमचंद हरनोट जी है, वो भी बहुत अच्छे कलाकार हैं।
हुँ, हुँ। हुँ।
उनसे भी ऐसे कोई ख़ास गुरु मेरे नहीं थे, ख़ास गुरु मेरे वही थे।
अच्छा।
फिर हेमचंद हरनोट जी थे और फिर उसके बाद मैं लोक संपर्क में आई।
हुँ।
अ, पहले तो हमारे ग्रुप थे, जैसे बनते हैं ना धीरे-धीरे ग्रुप बनते हैं ना जैसे गाँव में, तो सरस्वती कला संगम बख्शाड़, उसमें मैंने अ, पहली बार जब मैं गई तो हमारे को पता नहीं होता था, शौक था कि भई क्या फिर उसमें गए, उसमें हमारे को मात्र 50 रुपए मिलते थे, तो खुशी-खुशी जाते थे, बच्चे कैसे होते थे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा। बिल्कुल।
तो फिर ग्रुप में गए, फिर उसमें हमने मतलब बहुत सारे प्रोग्राम्स किए।
हुँ, हुँ।
उसके बाद जब धीरे-धीरे काफ़ी टाइम हो गया ना उसमें, तो फिर उसके बाद लोक संपर्क विभाग में जैसे इंटरव्यू के लिए बुलाते थे, हमारे ग्रुप को भी बुला लिया मंडी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो फिर हम गए वहाँ पे मंडी में और वहाँ हमारा ग्रुप भी सिलेक्ट हो गया।
हुँ, हुँ।
फिर जब हमने वहाँ पे गाना गाया तो फिर उन्होंने हमारे को कैजुअल के लिए भी बोल दिया लोक संपर्क विभाग से कि भई कैजुअल में भी आप अ, आ सकते हैं।
जी। हुँ, हुँ।
फिर हमने कैजुअल में भी यहाँ पे 2004 में हम यहाँ आए।
अरे वाह! बहुत खूब।
हाँ जी, हाँ।
तो आप लोक संपर्क विभाग से भी जुड़ी, उस बारे में हम बातचीत करेंगे, लेकिन एक लोकगीत आपसे फिर से सुनना चाहेंगे।
हाँ, लोक सं अच्छ अच्छा, तो मैं म मैं लोक गीत गाऊँ या कोई लोक गाथा गाऊँ?
आपकी इच्छा है, लोक गाथा गाएँ, लोकगीत गाएँ, हम तो सुनना चाहते हैं आपकी आवाज़ में आज।
<laughs> अच्छा, हमारे मंडी जो हमारे सुंदरनगर अ, सुकेत रियासत है।
जी।
अ, हमारे साइड में ना जैसे पुराने-पुराने ज़माने के लोग ना जैसे हमारे जाते थे इसमें नमक की खान में, नमक लाने जाते थे।
हुँ, हुँ। जी, जी, जी।
तब तो हाँ, जी मैम, वहाँ जाते थे ना जैसे, तो फिर हमारे एक खालटे बोलते हैं हमारे जैसे बकरियों के खालटे होते हैं ना और एक तुम्बा होता है, तुम्बड़ी बोलते हैं अपनी भाषा में हमारे ना और वो अ, खालटे में नीचे को तो उसमें खर्चा ले जाते थे, 8 10-10 दिन लग जाते थे अ, नमक लाने के लिए, द्रंग से नमक ले आना।
बिल्कुल, मंडी में गुम्मा और द्रंग में नमक की खाने हैं, बिल्कुल। हुँ। जी, जी, जी। हुँ। हुँ। जी, जी, जी।
तो फिर जो हमारे जितने घर भी हमारे जेंट्स लोग हैं वो सारे जाते थे मतलब नमक लाने।
हुँ।
तो फिर उसमें खर्चा डालते थे खालटे में और तुम्बा होता था उसमें पानी ले जाते थे।
अच्छा। हुँ।
तो फिर उसकी एक एक उसका गीत बनाया है, वो बड़ा भारी अ, हमारे ना पुराने इसमें चला, वो पता नहीं कब से चला हुआ है, वो मेरे को भी नहीं पता।
जी, जी, जी।
फिर हमने अपनी नानी वगैरह से सुना है ना वो, तो मैं वो सुना देती हूँ आपको।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल।
खलड़ूरा बोलो खर्चा मेरे आमनिया तुम्बड़ूरा ओ ठंडा पानी।
वाह!
तुम्बड़ूरा ओ ठंडा पानी गो मेरे आमनिया तुम्बड़ूरा लो ठंडा पानी। जेबे पर सुने बोलो भाबियारा बिसरो हटे घराले ओलना आए। हटे घराले ओलना आए गो मेरे आमनिया हटे घराले ओलना आए। ये वाले ऐसे ऐसे गीत वहाँ पे गाए जाते हैं।
बहुत खूब।
ये बहुत पुराने हैं।
जी और
और एक हमारे सिया भी होती है ना एक सिया
जी, जी, जी। हुँ, हुँ।
जैसे सीता माता की है वो उसके जैसे बोलते हैं ना हमारे सुबह सुबह पानी के लिए जाते हैं।
जी, जी, जी। हुँ, हुँ।
तो फिर उसके लिए उसके पापा बोलते हैं ना जैसे राजा साहब जी जो है उनके जनक जी ओ, तो उसको भी हमारे वहाँ पे गाते हैं सुकेत में।
हुँ, हुँ। जी, जी। जी। जी।
उसको हमारे अपनी भाषा में सिया बोलते हैं।
अच्छा, तो वो भी सुना दीजिए फिर।
ठीक है मैम। उजिए गे उजिए लो सिया दे रानी है पानी आले होए बड़े बेरा हो। पानी आले होए बड़े बेरा सिया रानी है पानी आले होए बड़े बेरा हो। सिया माता बोलती है इयो तियो पानी लेनी आबे जांदे राजिया बड़े होंदे ऋषिया रे जाए लो।
जी।
बड़े होंदे ऋषिया रे जाए ओ मेरे राजिया बड़े होंदे ऋषिया रे जाए लो। तुम्बड़ुए बिम्बड़ुए पानी नहीं ओ भरेना लगु बोलो आए जुदूरे जाए लो। झुदुआरे जाए बोलो सिया दे रानी है आए बोलो जुदुआरे जाए हो।
माटेरी बेगडड़ी दे पानी नहीं ओ भरना, लोग बोलो आए मारे लो, लोग बोलो आए मारे बेसिया रानी है, लोग बोलो आए मारे लो।
बहुत। अरे वाह! बिमला जी, आपने बचपन की यादें ताज़ा कर दी। जब हम छोटे-छोटे होते थे तो हमने भी ये सुने हैं अपनी दादी से, अपनी नानी से, बहुत खूब। तो जैसे आप बात कर रही थी कि आप भाषा और लोक संस्कृति विभाग से जुड़ी, तो किस तरह से उनसे जुड़ना हुआ और किस तरह का अनुभव रहा?
जी मैम। मैं बहुत बढ़िया अनुभव रहा।
हुँ।
पहले तो जैसे हम छोटे छोटे ये करते थे ना, जैसे छोटे छोटे स्टेजों में काम करना, फिर तो हमें तो वही अच्छा लगता था कि हम तो तब हम वहीं तक सीमित थे कि भाई पता नहीं यही हो रहा है, यहाँ तक ही हमारी संस्कृति जो है अभी यहीं तक ही होगी।
हुँ, हुँ। जी। हुँ। जी। जी।
जब हम लोक संपर्क विभाग में और भाषा विभाग में जुड़े तो हमें अनुभव हुआ कि जैसे बड़े बड़े स्टेज पे मौका मिला गाने का, तो बहुत अच्छा लगा मैम।
हुँ। जी।
जैसे चंबा मिंजर हुआ, रामपुर लवी हुआ, मंडी शिवरात्रि हुआ, और भी बहुत सारे हिमाचल के बाहर जैसे कि कई स्टेटों में गए हम।
हुँ। जी। जी।
जैसे उधर भाषा विभाग की ओर से तो हम क्या बोलते हैं उधर महाराष्ट्र मुंबई गए, भोपाल गए, कई जगह पे जैसे राष्ट्रपति जी के प्रोग्राम होते थे, तो बहुत अच्छा अनुभव किया हमने मैम।
हुँ, हुँ। वाह! बहुत खूब। यानी कहीं न कहीं जो हमारी लोक संस्कृति है उसको आपने प्रदेश के बाहर भी जो है वो फैलाने का काम किया, अपना योगदान आपने दिया।
जी। जी मैम। जी।
तो ये शादी से पहले की बात है या बाद की बात है?
जी मैम। नहीं, शादी के बाद की बात है मैम, ये शादी के बाद की बात।
बाद की बात है। तो शादी से पहले आपको पूरा सपोर्ट था घरवालों की ओर से संगीत में, तो कभी शादी के बाद कभी कोई थोड़ी दिक्कत आई?
सपोर्ट तो मैम सपोर्ट तो था नहीं, लेकिन पहले पहले ऐसा होता है ना, पहले तो इस बात को जो ये हमारी कला वगैरह ना, पहले तो बड़ा बुरा मानते थे कि भाई नहीं भेजते थे लड़कियों को, खासकर लड़कियों को नहीं भेजते थे कि भाई ये पता नहीं ये बहुत गंदा काम है, ऐसे हमारे नहीं करते हैं, ये ऐसे भाई कई कुछ बोलते थे।
अच्छा, नहीं था? <laughs> हुँ। जी। बिल्कुल, हुँ। ख़ासकर बेटियों को, बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ। जी।
तो फिर भी हमने ज़बरदस्ती ज़बरदस्ती आना शुरू किया।
<laughs> जी।
जब हमें बहुत बड़े बड़े मंच मिले फिर लोगों की भी पहले पहले तो लोग हर कुछ ही बोलना शुरू कर देते ना कि भाई ऐसा है वैसा है, ये भाई नाचने वाले हैं, ये ऐसे हैं वैसे हैं, तो फिर तब वो तो बोलते थे।
हुँ। हुँ। हुँ।
पर जब हमें मतलब जब बड़े बड़े स्टेज मिले, जब नाम बना, नाम हुआ, जैसे टीवी में आने लगे या कहीं भी प्रोग्राम वगैरह में जब देखते थे लोग हमें, तो तब फिर लोगों को ये महसूस हुआ कि नहीं कुछ तो कर रहे हैं, कि भाई हम तो इनको गलत बोलते थे।
हुँ, हुँ। जी।
तो फिर इस तरह से फिर लोगों के मुँह भी बंद। आजकल लोग बेचारे सब तारीफ़ ही करते हैं।
हुँ। तो कैसा महसूस करती हैं आज आप? मतलब एक वो समय था जब बेटियों को बाहर नहीं जाने दिया जाता था और जैसे आपने कहा कि बहुत कुछ सुनना पड़ा आपको, लोग बहुत कुछ कह देते हैं, है ना?
हाँ। जी, जी मैम। बहुत कुछ बहुत कुछ वो तो बोल भी नहीं सकते ना।
तो आज कैसा महसूस करती हैं आप?
आज मैं बहुत अच्छा महसूस करती हूँ क्योंकि लोगों के बीच में इज़्ज़त भी है और लोग बोलते हैं कि एक बहुत बड़ी कलाकारा है।
<chuckles> हुँ।
पुराने जैसे हमारे टाइम में ना हमारे टाइम में तो बड़ी कलाकारा बोल सकते हैं लेकिन इतने बड़े भी तो नहीं है हम ना <chuckles> इतने बड़े भी नहीं है मैम पर फिर भी ठीक है।
जी। बिल्कुल। जी। नहीं, नहीं, बहुत बड़ी बात है। जो कला जिसमें कला है और वो कला को दिखा रहा है और ख़ासकर से आप हमारी संस्कृति को प्रमोट कर रही है, तो योगदान तो आपका उतना ही मायने रखता है।
जी। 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 जी मैम।
और जब कुछ करने की इच्छा हो और आपने उसको दिल से किया तो वो खुशी जो है वो चेहरे पे दिखती है, वो नूर दिख ही जाता है।
जी मैम।
जब आप किसी चीज़ में अच्छे होते हैं और अच्छा करते हैं और फिर लोगों की ओर से जो बुरा कहते थे फिर वो भी अच्छा कहते हैं।
हाँ, जो लोग बुरा बोलते थे वही लोग आज तारीफ़ करते हैं।
हुँ। बिल्कुल।
तब बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा महसूस
और कहीं न कहीं वो कुछ करने की चाह थी आपको इसीलिए आपने औरों से वैलिडेशन भी नहीं लिया कि लोग क्या सोचते हैं, वो कभी सोचा ही नहीं।
हाँ, नहीं मैंने मैंने तो ये सोचा कि लोग कहते रहेंगे, लोगों का काम तो कहना है।
<chuckles> बहुत खूब।
<chuckles> हम हमने उनकी तरफ ध्यान नहीं दिया। हमने अपने इसमें अपनी कला में ही ध्यान दिया ज़्यादातर।
बिल्कुल।
लोग तो बोलते रहेंगे, लोग तो उनका तो काम ही है कहना।
बिल्कुल, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना।
हाँ, ये तो है। फिर फिर अब धीरे-धीरे जब वही लोग हमारी तारीफ़ करते हैं तब बहुत सुकून मिलता है कि किसी कि कोई टाइम तो ऐसा था कि यही लोग हमें जो है डर्मिनेट करते थे और अब ये टाइम है कि जो सपोर्ट।
हुँ। बिल्कुल। जी। तो इसी बात पे हमारे दर्शकों को आप एक और गीत सुना दें, कोई एक और लोकगीत।
अ, एक और लोकगीत अ, तो मैं आपको एक करसोग का ही हमारा गीत सुनाती हूँ। क्या सुनना चाहेंगे मैं आप नैनी सुनना चाहेंगे?
आप जो सुनाना चाहेंगे, नैनी सुना दें वो भी बहुत बढ़िया है, बाकी जो आपकी इच्छा हो।
उसमें बेले गा जाते हैं ना जैसे जैसे और तो गीत तो लय पे गाते हैं, उनको बेलय गा गाया जाता है।
हुँ, हुँ। जी।
उसमें कोई ताल वगैरह उसमें नहीं बजता है ना, सिर्फ स्वर दिया जाता है और वो हमारी खेत की जो एक नैनी है ना, जैसे हम घास नहीं वगैरह में घास काटते हैं तो फिर जब वो थक जाते थे ना लोग बहुत ज़्यादा तो फिर बैठ के बोलते यहाँ आप गाइए नैनी, किसी को भी बोल देते थे, फिर कोई भी गा लेते हैं।
हुँ, हुँ। बहुत खूब। जी। बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ। अरे! वाह!
तो मैं आपको सुनाती हूँ।
जी।
ढेकारे बोलू माना हो काकड़ो बीना आरोए बियारे गे नणिए ना हो।
यारो ते। आए ढेकारे ना बाले ठंडे नी राजियो खड़ियो गो पानी ना। हो यारो ते। आए थारी नी रजियो ते हो मिठड़ी वे। हो दूरा भी परारे हाँ मणुओ ना गले।
बहुत खूब।
ऐसे नैनी गाते थे हमारे में।
आज भी गाते हैं नैनी?
आज भी गाते हैं मैम।
वाह!
शादी ब्याह होता है तब भी नैनी गाते हैं, जब वो ऐसे होते हैं ना, फिर शादी ब्याह में तब भी नैनी गाते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा।
जैसे नाटी लगी होती है, बहुत बड़ी नाटी होती है हमारे, माला नाटी बोलते हैं उसको,
जी, सुकेत में तो ढीली नाटी भी बहुत होती है।
ढीली नाटी, ढीली नाटी हाँ।
हाँ जी।
तो फिर माला में फिर जैसे थक जाते ना वो जंत्री वगैरह बेचारे बोलते हाँ नैनी गाइए, फिर नैनी गाते थे, फिर नैनी गाते थे लोग।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। अरे! <chuckles> हुँ।
और फिर एक वो खड़ैती होती है तब बजती है वो, फिर एक दूसरे इधर उधर दौड़ के फिर उसके बाद कम से कम कोई चार पाँच मिनट में फिर, ताकि उनको भी बेचारों को रेस्ट मिल जाए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
<laughs>
बिल्कुल, बिल्कुल, बहुत खूब। तो लोक गाथाओं की बात करें हम जब ज़िला मंडी की बात करते हैं तो कामरू नाग जी को बड़ा देवता कहा जाता है।
हाँ जी।
तो कुछ बताना चाहेंगे उनके बारे में?
कमरू नाग जी हमारे आ, बड़ा देव कमरू नाग बोलते हैं।
जी।
तो उनका जो मेला होता है वो होता है आषाढ़ महीने में संक्रांति वाले दिन।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो उनकी विशेष ये है कि वहाँ एक बहुत बड़ी झील है और एक पुराना लकड़ी का मंदिर है वहाँ पे, और उनकी मूर्तियाँ वहाँ पे लगी हुई है।
जी। जी।
और एक झील है ना जो, हम तो जैसे मंदिरों में पैसे चढ़ाते हैं ना, जैसे भाई यहाँ यहाँ इसमें डाल दो, गले वगैरह होते हैं ना डाले हुए, तो वहाँ पे ऐसा नहीं है।
हुँ। हुँ, हुँ।
वहाँ जो भी पैसे वगैरह जो चढ़ चढ़ती है ना वो पानी में, अगर आप सोना चांदी या कुछ भी कोई भी चढ़ चढ़ाएंगे ना तो वो पानी में चढ़ती है।
जी। बिल्क जी।
जितने कर भी पैसे वगैरह होते हैं सब पानी में जाते हैं उसमें, मतलब पानी में वो झील होती है, उनका खजाना वही है।
हुँ। जी। जी।
तो ये विशेषताएं वही है। बहुत सारे लोग बहुत दूर दूर से आते हैं वहाँ पे आषाढ़ महीने में जो संक्रांति वाला दिन है ना, उस दिन उनका मेला होता था।
हुँ। जी। जी।
वैसे आगे पीछे भी जाते हैं।
जी।
और हाँ
तो इसके अलावा बात की जाए ज़िला मंडी में लोक नाट्य की बात करें तो बांठड़ा कहा जाता है और आपने ज़िक्र भी किया स्टार्टिंग में कि जब छोटी-सी थी आप तो गाया करती थी।
हाँ हाँ जी जी हाँ।
तो थोड़ा बांठड़े के बारे में बताना चाहेंगे कि किस-किस तरह से होता है और किस तरह से पूरा बांठड़ा किया जाता है?
हाँ हमारे जैसे होते हैं ना, जैसे भाई आज देवता जी आते हैं, हमारे जो कुल देवता बाड़ा देव वगैरह वो आते हैं, तो आ, आएंगे और फिर एक पूरे गाँव के लोग इकट्ठे होते हैं।
हुँ। जी। जी, जी, जी। हुँ, हुँ।
तो फिर उनके साथ जो देवते के साथ लोग आते हैं, तो फिर उसमें भी पूरी पूरी रात जो है, अब तो नहीं होता ना, पर पहले पहले बहुत होता था।
हुँ, हुँ। जी, जी, जी।
पूरी पूरी रात जो है लोग नाचते थे, गाते थे, सब ऐसे मिलजुल के जैसे बैठते थे ना सारे लोग, तो फिर उसमें गाते थे, नाचते थे।
हुँ। हुँ, जी।
हमारे देवता जी एक बहुत बड़ा गहना लगता है, आग का गहना बोलते हैं ना हमारे, एक उसके इर्द गिर्द बैठना, फिर लोग नाचने नाचना शुरू कर देना, उन्हें आग के साथ नाचना है, ये करना वो करना।
जी, जी, जी। जी। हुँ, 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 हुँ।
तो ऐसे ऐसे उसमें फिर ये प्रोग्राम भी होते थे, लेकिन स्टेज वगैरह कुछ नहीं होती थी, ऐसे ही मतलब भाई हाँ भाई अब आप तुम गाओ भाई तुम गाओ, अब फिर गाना गुना गा लेते थे बढ़िया तरीके से।
अच्छा। जी। जी।
फिर वहाँ से भी खाड़े से, खाड़ा बोलते हैं हमारे अपनी भाषा में, खाड़े से जो हम हुए ना, तो खाड़े से उठ करके जो है धीरे धीरे यहाँ तक पहुँचे हैं।
हुँ, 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 हुँ। बहुत खूब। तो गाने का ज़िक्र हो ही रहा है तो एक और गाना आप हमारे दर्शकों के नज़र कर दें।
और भी एक जो जैसे हमारे हमारे टाइम से पता नहीं कब से होगी, माल भी तो होती है एक माल।
बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट मंडी में माल भी होती है दिवाली के आसपास।
हाँ।
हमारा जो पशुधन है उनके लिए कहीं न कहीं ये डेडिकेट किया जाता है।
हाँ। हाँ।
तो आप माल ही सुना दें इसी बात पे क्योंकि पूरे हिमाचल में नहीं होता है ये, खासकर मंडी ज़िले में होता है, 1-2 और ज़िलों में होता है।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
तो आप थोड़ा-सा सुना दीजिए किस तरह से गाया जाता है?
वो एक जैसे होती है ना, नौरे कुल बोलते हैं हमारे, नौरे कुल मतलब कि वहाँ जाना ही पड़ता था भाई, बलि प्रथा होती थी ना।
हुँ, हुँ।
भाई वो उसी टाइम की बात है कि भाई नौरे कुल बोलते हैं उसको, उसको बहू को भेज रहे थे वो, उसकी सास ना, सास ससुर वगैरह उसको कंपेल कर दिया कि भाई तेरे को भाई वहाँ जाना पड़ेगा।
जी। जी। अच्छा। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
होता था ना, पता नहीं ऐसा सुना है मैंने कि बहुत बहुत पुरानी, ज़्यादा तो मुझे पता नहीं, लेकिन हमारे जो नानी वगैरह ना उन्होंने सिखाया कि भाई नौरे कुल भाई हमारी बहुत उनके टाइम से भी बहुत पुरानी है।
हुँ, हुँ। अच्छा।
तो वो भाई आप भाई इसको ना पुरानी संस्कृति को नहीं भूलना, जहाँ पे भी जब भी, भी कोई जिक्र आए तो नौरे कुल जो है आपने भाई इसको याद करना और सबको सुनाना कि भाई ऐसा ऐसा भी हुआ, ऐसा ऐसा भी हुआ।
हुँ। बहुत खूब।
तो नौरे कुल है उसको उसको ना चीना जाता था, दीवार पे चीना जाता था उस लेडी को।
हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ। हाँ, हाँ।
तो उसने बेचारे ने बहुत सारे बहाने लगाए कि भाई नहीं जाना, मैंने नहीं जाना।
हुँ, हुँ।
तो फिर उसमें एक गीत बनाया हुआ है, सास बोलती है बहू को ना,
जी।
नौरेरी कुला बहुए जानी जाना, नौरेरी कुला बहुए जानी जाना। मेरे नी जाऊंदा सासुए बालक बाला। बालक बाला सासुए बालक बाला। बालका जो तेरे बहुए खंड दे माखीरा। खंड दे माँ खीरा बहुए खंड दे माखीरा। मेरे नी जाऊंदा सासुए बाछटो भूखा। बाछटो भूखा सासुए बाछटो भूखा। बाछटू जो तेरे बहुए लूण दे माँ घासा। लूण दे माँ घासा बहुए लूण दे माँ घासा। नरेरी कुला बहुए जानी जाना। ये तो बहुत लंबी है ना मैम, बहुत लंबी गाथा ये।
बहुत खूब, बहुत खूब।
इसमें तो बहुत रोना भी आ जाता है।
जी, बिल्कुल।
जब उसको ना बेचारी को उसमें जाती है वो फिर बहाने लगाती है उनको, उसको फिर बहाने तब भी नहीं मानते हो कि भाई हम ऐसा करेंगे, तेरे बेटे को खीर खिलाएँगे, वो करेंगे, ये करेंगे।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
तो फिर लास्ट में उसको जाना ही पड़ता था।
जी।
फिर जब उसकी चिनाई होती थी ना, जैसे उसको चिनते फिर बोलते कि भाई मेरा बेटा आएगा, मेरे भाई दूध पिएगा वो, भाई ये जगह मेरी खाली रखना, मेरा पति आएगा मेरी आँखें खाली रखना, ये आएगा वो आएगा, मतलब ऐसे ऐसे बहुत इसमें तो बहुत रोना आता है, पर ये तो मैंने थोड़ा सा सुनाया आपको।
हुँ, हुँ। हाय! हुँ। हाय! बिल्कुल। बिल्कुल, हमारी जो लोक कला है, लोक संस्कृति है, लोक संगीत की अगर बात की जाए तो पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होता है और कहीं न कहीं वो जो सामाजिक ताने-बाने से जुड़ा होता है। हमारे 12 ज़िले हैं, 12 ज़िलों में ही अपने-अपने ढंग से इसको प्रस्तुत किया जाता है।
हाँ हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। जी मैम।
इस जिस तरह से हमारे मंडी में इसको गाया जाता है, ज़िला चंबा में भी इसी तरह का होता है।
जी।
सुरही माता का वहाँ पर भी मेला लगता है, जो डेडिकेटेड फुली होता है महिलाओं के लिए और बच्चों के लिए।
हाँ जी, हाँ जी। हम्म।
और ये कहानियाँ और ये किस्से पता नहीं सच है, झूठ है, लेकिन कहीं न कहीं जीवन को जीने का तरीका हमें बताते हैं।
जी मैम।
और वो जो सुख और दुख के वो जो वो कहते हैं ना कि वो जो तोल है या पहलू है, वो दोनों को दिखाता है।
दो पहलू। जी। जी मैम।
बहुत ही खूब। बिमला जी, आपने जो है अपने समय में जब कैसेट का ज़माना था, तो आपने कैसेट्स भी निकाली। अ, कुल मिला के 8-10 के आसपास आपकी कैसेट्स रही हैं।
हाँ जी। जी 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 मैम जी।
तो पहला गाना जब कभी आपने रिकॉर्ड किया हो स्टूडियो में, क्या कुछ याद करती हो पहली रिकॉर्डिंग जब स्टूडियो में हुई, वो अखाड़े से जब गाना शुरू किया था, बांठड़े से गाना शुरू किया और फिर और बड़े मंचों पर आई और फिर बाद में जाके स्टूडियो में, थोड़ा बताओ उसके बारे में।
जी मैम। स्टूडियो में हाँ, जब स्टूडियो में गए तो पहले तो बहुत ऐसा लगा कि भई ये क्या हो गया, हम कहाँ आ गए, कहाँ आके फंस गए।
हुँ। हुँ।
ऐसे दम जैसा घुटने लगा कि भई ये पता नहीं क्या हो रहा होगा, कैसे गाना होगा या क्या होगा।
हुँ।
जब वो स्टूडियो में गए वहाँ तो बहुत ही जैसे हमारे को पता नहीं था कि कैसे गाते, जब गाया और गाया ऐसा तो पता नहीं था कि कितना स्वर कहाँ लगना है, कितना कहाँ लगना है, कितनी कितनी लाइनें गानी है, कितनी मात्रा में गानी है और कहाँ तक गाना है, कहाँ तक छोड़ना है, वो पता हमें स्टूडियो में लगा।
जी। हुँ। जी। हुँ।
तो अ, हमारी पहली कैसेट जो है, मेरी पहली कैसेट जुगनी, उसके बाद सबसे पहले इस कैसेट का नाम था शिकारी धारा, जिसका मैंने आपको गाना भी सुनाया, जो भजन सुनाया ना मैंने ऊँची धारा मंदिर शिकारी माँ।
अच्छा। बहुत खूब। जी, जी, जी।
सबसे पहले मेरी शिकारी धारा कैसेट का नाम, उसके बाद जुगनी, फिर उसके बाद आपका ये हम सफ़र, फिर प्यार ही प्यार, फिर प्यार की मुस्कान, बहुत सारी कैसेटें थी जी मैम ये।
हुँ, हुँ। जी। अरे वाह! बहुत खूब। जी।
तो जो
तो वो प्यार ही प्यार वो आपकी आवाज़ में भी झलकता है। और कुछ कोई गाना याद आता है?
<laughs>
एक गाना तो आपने हमें सुना दिया शिकारी देवी को जो समर्पित है।
हाँ। हाँ, जो मैंने जो जुगनी कैसेट में मैंने गाया है वो मैंने खुद बनाया है, खुद ही बनाया है मैंने।
जी। अच्छा।
न, वो है, सुना दूँ मैं?
जी, बिल्कुल, हम तो बिल्कुल बेताब बैठे हैं।
<laughs> हम्म, वो बाद में तो रोशनी जी ने भी गाया ना, रोशनी शर्मा जी ने, पर जो मेरी जुगनी कैसेट है ना वो मैंने खुद बनाया है, खुद लिखा है, हमने स्टूडियो में ही लिखा है वो गाना।
अच्छा, आपने खुद लिखा है वो?
हाँ, खुद लिखा है, खुद ही बनाया था और खुद ही वहाँ पे गाया वो, मतलब कि दो तीन दो <laughs>
बहुत बढ़िया। तो तो उसको ना सुने तो नाइंसाफ़ी हो जाएगी, आपके लिए नहीं हमारे लिए भी, तो वो आप सुना दीजिए।
जी।
मेरी अमी दूरी शाउरा ना करे मेरे नी बसना मेरी अमी दूरी शाउरा ना करे मेरे नी बसना।
अरे वाह!
हो मेरी अमी लागा बापू ना बुरा मेरे नी बसना मेरी अमी लागा बापू ना बुरा मेरे नी बसना। हो मेरी अमी लागा भाई एरा बुरा मेरे नी बसना मेरी अमी लागा भाई एरा बुरा मेरे नी बसना। हो मेरी अमी पड़ोसा ना दूरा मेरे नी बसना मेरी अमी पड़ोसा ना दूरा मेरे नी बसना। हो मेरी बेटी है शाउरे पड़ो जाना लोग लागे हंस दे मेरी बेटी है शाउरे पड़ो जाना लोग लागे हंस दे मेरी अमी है दूरी शाउरा ना करे मेरे नी बसना है।
अरे वाह!
ये वाला हमने
बहुत खूब। तो आपने ये गाना खुद लिखा था?
जी मैम।
तो क्या शिकायत थी क्या घरवालों से कि कहीं दूर शादी करा दी हो आपकी?
<laughs> मैं ऐसा ही ऐसा ही समझो।
<laughs> ऐसा कुछ था? अच्छा, तो आपने कहीं न कहीं वो शिकायत गाने के माध्यम से ज़ाहिर कर दी।
<laughs> जी, जी मैम, जी मैम।
<laughs> जी, बहुत खूब। तो संगीत के साथ-साथ आपके जीवन ने एक और मोड़ लिया, वो है राजनीति में आना। हमारा जो पंचायती राज है वो आधार स्तंभ है।
जी मैम। जी।
तो आप 2016 के आसपास आप पंचायत प्रधान रही अपनी पंचायत की। किस तरह से हुआ राजनीति में आना?
मैम वो वैसे मेरे को पहले शौक तो था नहीं राजनीति का, लेकिन फिर मुझे लोगों ने बहुत प्रोत्साहित किया कि भाई आपको आना ही पड़ेगा।
हुँ।
उनको लगा कि भाई भाई ये चला सकते हैं एक पंचायत को भी, पंचायत जो भाई स्टेज पे गा सकते हैं या बाहर जाते हैं लोगों के साथ बातचीत करते हैं, तो वो वही यहाँ पे पंचायत भी संभाल सकते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
तो लोगों ने बेचारों ने मुझे मतलब मौका दिया।
जी।
तो 2016 से 2020 तक मैं पंचायत की ग्राम पंचायत बाडोरवाड़ा की प्रधान रही, जो सुंदरनगर ब्लॉक में पड़ता है।
हुँ, हुँ। जी।
तो फिर मैंने अपनी संस्कृति भी नहीं छोड़ी, वहाँ पे भी मैंने लोगों को यही महिला मंडल बनाए और स्वयं सहायता समूह बनाए।
हुँ, हुँ। बहुत बढ़िया। जी।
जैसे हमारे कभी ग्राम सभाएँ होती थी, उसमें भी हम लोगों को बताते थे कि भाई साथ में समाज सेवा भी करनी है कि भाई काम के बारे में भी बताना लोगों को और साथ में ये इसके बारे में बताना, कला के बारे में कि भाई हमारी जो पुरानी संस्कृति है उसको मत छोड़ना, उसको मत छोड़ना।
जी। बहुत बढ़िया। हुँ, हुँ, हुँ। बहुत बढ़िया।
मैंने समाज सेवा भी की, सबने तारीफ़ की और काम भी मैंने बहुत अच्छे ढंग से किए।
हुँ।
लोगों ने बहुत सराहा मुझे कि भाई भाई एक अच्छी बेटी है, इसने भाई अपने संस्कृति को भी नहीं छोड़ा, जो इसकी जो इसका काम है वो भी नहीं इसने छोड़ा, जो इसकी जॉब है समझो, और वो भी नहीं छोड़ी और राजनीति को भी चला रही है, दोनों काम साथ में चलाए।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल
लोगों की भी कोई शिकायत नहीं थी मेरे से कि भाई भी ये प्रधान हो के भाई ये इसने भाई ऐसा।
हुँ।
लोगों को मैं परमानेंट पंचायत में मिलती थी।
अरे वाह! <chuckles>
आ, ऐसी कोई प्रधान होगी जो नब्बे परसेंट पंचायत में बैठी थी, दस परसेंट गई होगी मैं पंचायत से बाहर।
हुँ, बहुत
लेकिन मैं जैसे कभी यही प्रोग्राम वगैरह होते थे ना हमारे, तो मैं टाइम लेके ना उनसे कि भैया ऐसा है आपने संभाल लेना, लेकिन फिर लगातार मैं पाँच साल में पंचायत में रही, परमानेंट मिली मैं पंचायत में।
हुँ, हुँ। जी।
लोगों को ऐसे शिकायत का कोई भी मौका नहीं मिला मेरे से कि भाई इसने ये काम नहीं किया, आज पंचायत भाई प्रधान नहीं मिले इसकी वजह से हमारा ये काम रुका या ये काम रुका, कोई शिकायत नहीं मिली लोगों को।
अ जी। जी।
मैंने बहुत अच्छा काम किया उनका ना, तो बाकी लोग भी तारीफ़ करते हैं, अभी भी तारीफ़ करते हैं मैम।
बहुत खूब। बहुत खूब बिमला जी, हम भी तारीफ़ करते हैं आपकी, आपके काम की, आपकी आवाज़ की, बहुत खूब।
<chuckles> <chuckles> जी, ऐसे ही।
तो बिमला जी जैसे कि हिमाचल के बहुत से ज़िलों में सिरमौर की बात ले लो, शिमला की बात ले लो, कुल्लू की बात ले लो, तो बूढ़ी दिवाली मनाई जाती है।
जी।
आपके पांगना साइड भी बूढ़ी दिवाली मनाई जाती है, जहाँ देवता आते हैं, देवताओं का मिलन होता है?
अ, हाँ, देवताओं का मिलन तो होता है हमारे यहाँ दिवाली वाले दिन हमारे देवते आते हैं ना, तो दो तीन देवते आते हैं हमारे, वो रात भर फिर वहाँ पे भी प्रोग्राम्स होते हैं, वहाँ के लिए भी ऐसे पहले तो लोकली आर्टिस्ट बुलाते थे, लेकिन अब धीरे धीरे जो है ये कुछ अच्छा नहीं हो रहा है।
जी। हाँ, हाँ। अच्छा। हाँ, हाँ।
मैं ये कहना चाह रही हूँ कि भाई जैसे पॉप सिंगर चले हैं ना, हमारी संस्कृति को जो ये है बहुत पीछे ला रहे हैं।
हुँ।
एक गाना इन्होंने, एक लाइन इन्होंने पहाड़ी गा देनी, दूसरी फिल्मी जोड़ देनी उसमें, फिर ये कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, अच्छा नहीं हो रहा है, हमारी संस्कृति के साथ बहुत छेड़छाड़ हो रही है।
हुँ। हुँ। जी। तो यानी शिकायत है आपको, वो शिकायत रह गई है।
हाँ मैम।
तो कुछ और कहना चाहेंगी हमारी उन युवा पीढ़ी को जो इस क्षेत्र में आगे आ रहे हैं कि किस तरह से अपनी संस्कृति को हम संजोए और जो इसका मूल रूप है वो ख़त्म ना हो?
मैं मैम ये मेरी तो यही मेरी तो यही प्रेरणा रहेगी कि मतलब जो हमारी पुरानी संस्कृति में जो रस हमारे पुराने गीतों में है वो आजकल के गीतों में नहीं है। मैं तो अपने बच्चों को मतलब सब बच्चों को ये कहना चाह चाहूँगी कि ज़्यादातर जो है पुरानी संस्कृति पे ध्यान दें।
बहुत खूब।
इससे इससे रस भरे गीत ना कभी बनेंगे ना कभी होंगे।
बिल्कुल।
फिल्मी सॉन्ग तो हम मुंबई वगैरह में ये स्टार लोग आते हैं, फिल्मी सॉन्ग तो हम उनसे भी सुन लेंगे, तो फिर हमारा वजूद ही क्या रहा अगर हम अपनी संस्कृति से भटके, हमारा तो कोई वजूद ही नहीं है।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
जब हम पहाड़ी है तो हम पहाड़ी पहाड़ी गाएं।
अरे वाह! <laughs> बहुत बढ़िया। तो गानों की बात हो ही रही है, लोक संगीत की बात हो रही है, तो एक और लोक संगीत आप हमें सुना दें। ढीली अगर तो ढीली नाटी हो जाए क्योंकि आप जिला मंडी से संबंध रखती है तो और भी मजा आ जाएगा।
ठीक है, ठीक है मैम, मैं सुनाती हूँ आपको ढीली नाटी।
जी।
मेला लगा माऊ नागे लागे बेढीलड़े, नाटे लाड़ी रूपा दासे लागे बेढीलड़े।
वाह!
माठड़े नीगे बडड़े तू सभी का हेरने, बांके लाड़ी रूपा दासे सभी का हेरने। नाटी आई गे नाच दे दोरे बिलोंगा लाए, हाय लाड़ी रूपा दासे दोरे बिलोंगा लाए। बोलो धुरी लागे गे नाच दे लागे बिलो गुले, हाय लाड़ी रूपा दासे लागे बिलो गुले। डाली चुटी देखे नाटी नाचे पड़े बिठर के, टंगड़ो लाड़ी रूपा दासे पड़े बिठर के। हेरदानी गे भाड़दारी शोभी घर के, तेरे लाड़ी रूपा दासे शोभी घर के। मेला लगा माऊ नागे लागे भी ढीलड़े, नाटे लाड़ी रूपा दासे लागे गे ढीलड़े।
अरे वाह! बहुत बढ़िया। ज़िला मंडी को छोटी काशी कहा जाता है, इतने सारे क्योंकि वहाँ मंदिर है काशी की तरह। और बात की आपने मेला लागा बोलो माहू नागा, तो जो माहू नाग है उनको राजा करण कहा जाता है, उनकी भी अपनी कहानी है, तो थोड़ा कुछ बताना चाहेंगी माहू नाग जी के बारे में?
राजा करण के नाम से जाना जाता है। माहूनाग के बारे में ये बताना चाहते चाहेंगे कि जो हमारा माहूनाग है ना, ये है उधर जो माहू शैंदल बोलते हैं, शैंदल शैंदल नाम जगह पे एक किसान अपने खेतों में हल चला रहा था।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म जी।
तो फिर वो हल चलाते हुए ना उसको मूर्ति मिल गई खेत में अपने।
हम्म हम्म।
तो फिर उसको ना सपना मिला कि भाई मैं ना भाई राजा करण हूँ, ऐसे ऐसे आपके खेत में भाई ऐसा ऐसा है, तो भाई मैं भाई मेरा भाई वहाँ स्थान बना दो, मंदिर स्थान बना दो।
जी जी। हम्म।
फिर उन्होंने उसका जो एक उसने बेचारे ने मंदिर बनाया, मंदिर स्थापित किया।
जी।
शैंदल नाम जगह है वहाँ पे एक एक गुफा जैसी है ना, उसके अंदर है एक गज बोलते हैं हमारे ना, जैसे खेलते नहीं है उस वो, वो उससे पकड़ा है उसको, गज से पकड़ा है उसको ना।
हम्म, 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 बिल्कुल। जी, जी, जी। जी।
तो वहाँ बहुत सारे लोग आते हैं, तो फिर उसको राजा कर्ण के नाम से जाना जाता है।
जी।
और जेठ महीने में जो है इसका मेला होता है हमारे माओनाग में।
हम्म, जी।
तो फिर मेले में बहुत सारी ये जो हमारी माला नाटी होती है ना, बहुत हज़ारों के साथ तादाद में लोग ना, नाटी नाचते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
ये ढीली नाटी चलती है।
जी, जी, जी।
तो फिर ये मेला लगा माओ नागा शिलुए लामा नाटी रजलारा हेरे मुए चुटो
अरे अरे आपने इसका ज़िक्र कर ही लिया तो अब ये भी ज़रूर सुनना चाहेंगे हम।
<laughs> तो सुनाती हूँ तो आप।
जी।
शिलुए लांबा गे नाटी राजलारा हेरे मुये चूटो गे कमरो। शिलुए लांबा गे नाटी राजलारा हेरे मुये चूटो गे कमरो। शिलुए नाचे गे हड़ की ना बिखे नहीं कस देने गे नंबरो। शिलुए नाचे गे हड़ की ना बिखे नहीं कस देने गे नंबरो। शिलुए घेरा गे नाटी राना पड़ा चांद तारे लागे गे भाड़ दे। शिलुए घेरा गे नाटी राना पड़ा चांद तारे लागे गे भाड़ दे। शिलुए आखड़ो राखे ओस माले इयो लागे छाती गे जाल दे। शिलुए आखड़ो राखे ओस माले इयो लागे छाती गे जाल दे। ऐसी ऐसी नाटी होती है हमारे।
अरे वाह!
फिर इसमें <laughs>
आनंद आ गया बिमला जी, मतलब जवाब नहीं है आपका। आपकी आवाज़ में वो जादू तो है।
तो
क्या कहना चाहेंगे उन बच्चों को जो इस क्षेत्र में आगे आना चाहते हैं या किसी भी क्षेत्र में वो कुछ अच्छा करना चाहते हैं, क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए?
ये
आप अपनी ओर से क्या कहना चाहेंगे अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से?
मैं ये कहना चाहूँगी जो हमारी अगली पीढ़ी है, एक तो जो अपने से बड़े हो उनकी इज्जत करो, बड़े क्या छोटे भी हो उनकी भी इज्जत करो, और सबके साथ बातचीत करो, सबके साथ प्यार से रहो, लड़ाई झगड़ा मत करो।
जी। जी।
और जैसे हमारे पुरानी संस्कृति है इसकी तरफ ज़्यादा ध्यान दें, ये पॉप इसमें सिंगर ये फिल्मी गानों की तरफ ज़्यादा ना जाए। फिल्मी गानों के लिए तो हमारे बहुत सारे है जो भी है सिंगर है, कुमार शानू वगैरह है, लता आपके जो है लता मंगेशकर जी थे, तो वो वो तो वो गाते थे, लेकिन जो हम पहाड़ी है हम तो पहाड़ी ही गाएं, हमें अपनी संस्कृति को नहीं भूलना चाहिए।
जी, जी, जी। हम्म। जी। बिल्कुल। तो बिमला जी, हम कार्यक्रम के आखिरी छोर पर पहुंचने लगे हैं, कैसा महसूस कर रही हैं आप?
जी
पहली बार आप हमारे दूरदर्शन आई हैं, हमारे परिवार से मिली हैं, कैसा महसूस कर रही हैं?
मैम। जी मैम, बहुत बहुत अच्छा फील हुआ मैम, आप सबसे मिल कर के मुझे बहुत अच्छा, बहुत आनंद आया मैम।
<laughs> जी।
जी मैम,
हमें भी बहुत आनंद आया बिमला जी।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे यहाँ पे बुलाया।
जी।
आप सभी का, सभी परिवार का बहुत बहुत धन्यवाद मैम।
जी, तो बिमला जी, जाते जाते भी हम आपसे एक ऐसा गीत सुनना चाहेंगे जो आपके दिल के बहुत करीब हो, स्थायी अंतरा ऐसा सुनना चाहेंगे कि मज़ा आ जाए और पूरा का पूरा गाना सुनना चाहेंगे हम जाते जाते।
अच्छा, पूरा गाना सुनना चाहेंगे?
जी, तो तब तक आप सोचिए, तब तक मैं ज़रा विदा ले लेती हूँ हमारे दर्शकों से, और कार्यक्रम का अंत जैसे आपके, आपकी आवाज़ से शुरू किया था, अंत भी आपकी आवाज़ से ही करना चाहेंगे।
ठीक है मैम।
तो बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में आई।
<laughs> Thank you ma'am.
तो दर्शकों, इस अंक में इतना ही। आज हमारे साथ कार्यक्रम में थी बिमला चौहान जी। हमें आशा है आज का कार्यक्रम आप सबने बहुत एंजॉय किया होगा। इस अंक में इतना ही, लेकिन छोड़े चले जाते हैं आपको बिमला चौहान की खूबसूरत आवाज़ के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
दाड़ू तपाके बेदाड़ने पाके शोभली नारीते, शोभली रीते गे बांकी शोरिए शोभली नारीते। दाड़ू तपाके बेदाड़ने पाके शोभली नारीते, शोभली रीते गे बांकी शोरिए शोभली नारीते। चंद्रे होए बोलो दुनिया रोया अपनी तुनीते, अपनी नीते गे बांकी शोरिए अपनी नानीते। चढ़दे सूरज हाथ जोड़ नहीं डूबदे ले कोए, नहीं गे जोड़ दे बांकी शोरिए डूबदे ले कोए। हेलो तो हाय बोलो चौधेड़े कल पुछदा ना कोए, नहीं गे पुछदा बांकी शोरिए पुछदा ना कोए।
खोडारी बोलू गे डालिए रोया अपने तू बोले, अपने बोले गे बांकी शोरिए अपने न बोले। सादे तो खाए तेरे फैशने दूजी मिठड़ी न गले, मिठड़ी गले गे बांकी शोरिए मिठड़ी न गले।